तो सासरी कल सारे आनो, मैं हूँ प्रावब विर्केड, इंफिनिक्स वालों ने अपनी Note 12 की 4G सीरीज इंडिया में लौच कर दी थी, अब 5G सीरीज भी कर दी है, उसमें से एक फोन हमारे पास आ चुका है, इंफिनिक्स Note 12 Pro 5G, और ये फोन क्या आपको चेक करना चाहिए, क् तो काफी बैलेंच्ट 5G फोन मिल रहा है, लेकिन आपको फ्लिप कार्ट पर अगर इसे खरीदना है, तो बिना ओफर के लिना चाहिए, इस चीज पर डिटेल में डिसकस करेंगे, पहले बॉक्स देखू, इन लोगों ने डॉक्टर स्ट्रेंज बालों के साथ एक टाइप किया है, तो वैसे आपको बॉक्स पर डिजाइन मिलता है, बागी बॉक्स में सारी चीज नॉर्मल है, एक आपको एक्स्ट्रा स्टीकर्स वगएरा भी मिलते हैं, जिनने आप कहीं पर चिपका सकते हो, अब फोन की बात करते हैं, तो आपको एक ब्लैक कलर की चोईस मिलती है, एक वाइट कलर भी है, लेकिन मुझे लगता है कि ब्लैक कलर तो बहुत अच्छा लग रहा है, ओवरॉल इस फोन पूरा एक डिजाइन भी है, और कैमरे के पास एक ग्लोसी फिनिश मिलता है, मुझे पसंद आए ये फोन, वैसे आपको फ्लै रहा है, और कवर दिया है, उसे बॉक्स में आपको प्रोटेक्ट करने के लिए, सामने डिस्प्ले में भी गुरिला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन है, जिस पे स्क्रीन प्रेटर लगा के दिया है कंपरी ने, तो बिल्ड भी सही है, अब इसका फिजिकल ओर्वीव कर लेते हैं तो बॉटम हेड़ फुल जाएक है, साथ में माइक है, टाइप सी पोर्ट स्पीकर है, राइट अड़ साड़ पे आपको पावर बटन के अंदर ही फिंगर्प्रिंट स्कार मिलता है, उसके उपर वॉल्म ब्रॉकर बटन है, सबसे टॉप पे आपको कुछ नहीं मिलता, तो एमिलेट डिस्प्ले है, जो कि वाइडवन L1 भी सपोर्ट करती है, क्वाल्टी वगरे मैंने चेक की थी तो क्वाल्टी और डिटेल तो बहुत अच्छी प्रडूस कर रहा है, लेकिन कलर्स थोड़े से बूस्टेड है, कलर उतने एकुरेट नहीं है, कलर्स काफी इस आउड़र में लेकी गया था और 700 nits की brightness है, तो indoor में भी यूज कर सकते हो, और असानी से आउड़र में भी इस डिस्प्ले को यूज कर सकते हो, वीविविंग एंगल्स विगर अभी चैक के थे तो वो भी अच्छी देहीं मिलते है, तो डिस्प्ले की क्वाल्टी तो का कैसे हैं, मल्टी मेडिय देख हुए, तो क्या उसमें मज़े आएंगे, तो यहाँ पर dual speaker देए गए, मुझे लगता है dual speaker के साथ से loudness उतनी जादा नहीं है, बट quality और detail तो अच्छे है, तो multimedias पर असानी से देख सकते हो, इवन headphone jack भी है इस phone में, जो की काफी अच्छी quality प types देखनों मिलते हैं, जिनने आप uninstall नहीं कर सकते हैं, disable कर सकते हो, तो उतना clean नहीं है, दिखने में इस software उतना अच्छा नहीं है, बट personally मैंने इस software को काफी ज़्यादा यूज किया है, काफी different phones पे यूज किया है, इस phone पे तो अभी इतना use नहीं किया है, लेकिन एक चीज इस phone को आप consider कर रहे हो, और software के बारे में और जाना चाहते हो, तो मैं description में link दे दूँगा, even pin comment में भी link दे दूँगा, आप वो वीडियो इस वीडियो के बाद जाके देख सकते हो, और और ज्यादा समझ सकते हो, इस software के बारे में, बाकी यह software 17GB यूज करता है, 128GB में जब पहली बारी से on करते हो, लेकिन एक कमी मुझे जरूर लगी कि कोई यहाँ पर एक 5G phone है, तो I think Android 13 का promise at least इन लोगों ने कर देना चाहिता है, यहाँ पर कोई ऐसा promise नहीं किया गया, आपको security updates तो मिलेंगे, बट आपको कोई Android update का promise नहीं है, तो I think promise होना चाहिता, बट performance के अ काफी अच्छे आ रहे हैं, और मैं आपको app launching time भी दिखा देता हूं, background से सारे app close करते हैं, और एक एक करके जब मैं पहली बार app खोलता हूं, तो काफी fast कुलते हैं, इससे मैं एक चीज़ आपको बता सकता हूं कि normal task में आपको कोई दिक्कत नहीं ही, काफी responsive और काफी fast आप आप extreme भी unlock कर देता हूं, तो वो भी काफी stable है, बट smooth plus ultra भी बहुत stable चल रहा है, 40 fps काफी constant है, gyro sensor दिया गया है यहापे, और gyro में बिल्कुल daily नहीं है, आप असानी से gyro के साथ भी खेल सकते हूं, वैसे phone normal task में गरम नहीं होता, gaming के अंदर जरूर यह phone गरम होता है, camera के आ वैसे दोनों चीज़े मुझे test करनी पड़ेंगी, तो यह दोनों चीज़े battery life कैसी मिलती है, charging time कितना अच्छा है, वो सारी आपको मैं complete review बताऊंगा, अभी तक अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, simple में मैं समझा रहा हूं, तो please नीचे like बटन है, उसे प्रेस कर दो, और subscribe बटन है, अगर पहली बार इस वीडियो को देख रहे हो, पहली बार इस चैनल पर हो, यह वीडियो पसंद आ रही है, तो subscribe कर दो, अब आगे बात करते हैं, इसके network, तो 4G प्लस काफी constant चल रहा है, यहाँ पर, GOC मैंने test की थी, और VOLT वगरा भी आपको अच्छा पिसल का, और इसकी मैं आपको फोटोस दिखाता हूँ, पहले जूम कर लेते हैं, डेटेल्स की बात करें, तो definitely 108 में पिसल वाली कुछ खास ऐसा नहीं लगता कि बहुत जादा डेटेल आ रहे है, डेटेल है, यहाँ पर background में भी डेटेल है, आपके चेहरे भी डेटेल आती बहुत constant काम किया, बहुत अच्छा काम किया, portrait shots में edge detection भी अच्छा है, night के time भी एक super night mode support करता है, बहुत ही अच्छा काम करता है, colors काफी maintain रख लेता है, noise काफी कम आती है, light भी काफी uniform रहती है, रात के अंदर भी यार जो main sensor है, वो दिन में जैसा काम कर रहा था, वैसे ही अ बहुत अच्छा काम करता है, बहुत अच्छा काम करता है, बहुत अच्छा काम करता है, बैक कैमरे से आप 1080p 30fps भी वीडियो बना सकते हो, लेकिन वहाँ पे stabilization नहीं है, तो चलते वक्त भी आपको stability तनी अच्छी नहीं मिलेगी, तो यहाँ पे आप दोड़ते हो, तो और ज ज्यादा shaky वीडियो बनती है, तो बैक कैमरे से वीडियो अच्छी नहीं है, सामने से थोड़ी सी stable जरूर बनती है, बट यहाँ भी EIS नहीं है, और यह भी 1080p 30fps भी बन रही है, तो ज्यादा detail भी नहीं मिलती है, और इतनी clarity नहीं मिलती, तो वीडियो quality में यह phone जरूर निर service तो अच्छी मिलने वाली है, वैसे कैसी service रहेगी, उसके लिए मैं एक dedicated वीडियो बनाता हूँ, क्योंकि मैंने भी personally कभी visit नहीं किया Infinix के service center में, तो बिल्कुल detail में तो नहीं बता सकता, बर tie app तो अच्छा किया है, अब आखरी में आप लोग को यह भी सवाल रहेगा, कि क्या आपको भी phone लेना चाहिए, तो देखो 24 गंटे या जितने मैंने इस phone को use किया ना, उसके साबसे मुझे काफी balanced 5G phone लगा, performance अच्छी है, display अच्छी है, पंचोल होना चाहिए था, बट display की quality अच्छी है, sound quality अच्छी देखनों मिलती है, और overall phone का जो main sensor है, वो काफी पिलाबा मुझे major कोई बहुत बड़ी कमी नहीं लग रही है, software definitely इनके कमी तो है, थोड़ा सा दिखने में बहतर बनाएं, उसे promise अच्छा दे, updates अच्छा दे, तो definitely ज्यादा लोग इनके phone को खरीच सकते है, बट फिलाल जितना मुझे लगा, ये एक balanced 5G phone है, इवन इसका ज 13,000 रुपय में काफी balanced 5G phone मिल रहा है, performance बगारा, display बगारा है, तो हाँ वो phone भी बहुत अच्छा है, यहाँ पर आपको camera definitely high मिल रहा है, 8G भी RAM मिल रही है, तो ये भी चीज़ आप देख सकते हो, बाकी detail में वीडियो बनाएंगे, साथ दिन इस phone को मैं test करूँगा, detail में ब वो वीडियो देखनी है, ये वीडियो पसंद आईगे है, प्लीज लाइक करना, पहली बार इस चैनल पे वीडियो देखे रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब भी करना, मिलते हैं आप से लोट में, thanks for watching, end of for all